बढ़ रही हैं, तो वहीं चुनाव के बाद में इस पर क्या कुछ प्रभाव पड़ा है। आगे बढ़ेंगे खबरों की ओर। करौली में नव संवत्सर पर निकाली गई बाइक रैली पर पथराव के बाद हुए उपद्रव के बाद अब हालात सामान्य हो रही हैं। करौली शहर में लगाया गया कर्फ्यू रविवार को भी जारी रहा। हालाँकि सोमवार से सरकारी कार्यालय और कोर्ट खुलेंगे। बोर्ड परीक्षाएँ भी कार्यक्रम के अनुसार कराने का निर्णय यहां पर लिया गया, लेकिन एहतियात के चलते internet को बंद रखा गया है। जिला कलेक्टर राजेंद्र सिंह शेखावत ने इस संबंध में आदेश जारी किए हैं। जिला प्रशासन ने शांति समिति की बैठक के बाद निर्णय लिया कि सोमवार से सरकारी कार्यालय और कोर्ट खोले जाएँगे। सरकारी कर्मचारी और अधिवक्ता आईडी कार्ड दिखाकर कार्यालय जा सकेंगे। वहीं बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएँ देने वाले स्टूडेंट्स परमिशन लेटर दिखाकर जा सकते हैं। जिले में internet सेवाएँ भी आज बंद हैं और इस दौरान शहर में कर्फ्यू जारी रहेगा। करौली शहर में हुए उपद्रव के मामले में एफआईआर दर्ज कर तेरह लोगों को गिरफ्तार किया गया है। साथ ही बीस लोगों को शांति भंग भी गिरफ्तार किया गया। शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस ने शहर में पंद्रह पॉइंट बनाकर बारह सौ से अधिक पुलिसकर्मी तैनात किए हैं। जांच के लिए गठित एसआईटी ने एफएसएल टीम की सहायता से साक्ष्य उठाए हैं। करौली में हालात अब सामान्य होने लगे। जहां देखा जाए तो बोर्ड परीक्षाएं, बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएँ आज हैं और उसी को लेकर यहां पर स्कूल खोले जाएँगे, बोर्ड परीक्षाएँ लगवाई जाएँगी, कोर्ट भी खुलेंगे, लेकिन internet को यहां पर एहतियात के तौर पर बंद रखा गया है। तो वहीं internet बंद होने से यहां पर विद्यार्थियों को भी खासा परेशानियों का सामना करना पड़ा। जिस तरीके से बोर्ड परीक्षाएं आज ट्वेल्थ क्लास की है, तो वहीं राजस्थान के करौली में अब हालात सामान्य होने लगे। जिस तरीके से दोनों समुदाय में तनाव बढ़ा, इतनी सारी परिस्थितियां हुई, तो वहीं अब हालात जो है वो सामान्य होते दिखाई दे रहे हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं किस तरीके से दो दिन पूर्व नव संवत्सर के पर्व पर किस तरीके से दुकानों को जलाया गया।